हाय हेलो एवरीवन, आज मैं आपके लिए सुबह के नाश्ते की मज़ेदार सी रेसिपी लेके आई हूँ। ये रेसिपी बनाना आसान है और जल्दबाजी में बनने वाली रेसिपी है। सब लोग अपने टिफ़िन में मज़ेदार तरीके से लेके जाएंगे। चलिए तो ज़्यादा समय ना लेते हुए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने 1 कप पानी लिया है। आपके पास मेजरिंग कप हो तो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपके पास मेजरिंग कप ना हो तो आप इस स्टील के कप का इस्तेमाल कर सकते हैं जो हर किसी के घर में होता है। देन उसके बाद 1 चम्मच हमें तेल डालना है और स्वादानुसार नमक डाल लेना है। अब आप देख पा रहे हैं हमारा पानी उबलने लगा है। देन इसके बाद हमें ऐड करना है, ये मैंने आधा कप सूजी लिया है। हमें क्या करना है, जिस कप से हमने पानी लिया था उस कप से ही हमें सूजी लेना है। मैंने 1 कप पानी लिया था तो आधा कप सूजी लिया है। आप देख पा रहे हैं ये मैंने बारीक सूजी लिया है। अगर आपके पास मोटा सूजी हो तो आप मिक्सी में उसे पीस ले सकते हैं। देन इसके बाद हमने ये सूजी डाल दिया है और अच्छी तरह से हमें इसे हिला लेना है ताकि इसकी गुठलियाँ नहीं बननी चाहिए। इस तरह से हमें ये हिला लेना है। अगर आपकी गुठलियाँ बन जाती है तो कोई बात नहीं, आप इसे छलनी की मदद से इसे फोड़ सकते हैं। इस प्रकार से ये गुठलियाँ फोड़ के लेनी है और अच्छी तरह से इसे थोड़ा पका लेना है। आप देख पा रहे हैं हमारा सूजी का पानी पूरा जा चुका है। अब हमारी सूजी बची है। ये सूजी ज़्यादा पकानी नहीं है, हमें पूरा आधा कच्चा ही ये सूजी को पका लेना है। इस तरह से हम ये सबसे पहले इस सूजी को पका लेंगे। ये रेसिपी बनाना आसान है, जल्दबाजी में बनने वाली रेसिपी है। आप देख पा रहे हैं ये सूजी हमारा अच्छी तरह से पक चुका है। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब इस प्लेट में हमने ये सूजी निकाल लिया है। अब इसे हमें ठंडा कर लेना है। आप फ़ैन के नीचे भी ठंडा कर सकते हैं और ऐसे ही दो तीन, अ, चार पाँच मिनट के लिए रखेंगे तो भी ये ठंडा होता है। यहाँ पर हमें 1 कप बेसन लेना है, मतलब चने का आटा हमें ले लेना है। देन इसके बाद हमें लेना है, हमने जिस मेजरिंग कप से आटा लिया था उसी से हम आधा कप पानी लेंगे। आप देख पा रहे हैं ज़्यादा पानी नहीं डालना है, सिर्फ आधा कप ही इसमें पानी डाल देना है और वो अच्छी तरह से हमें मिला लेना है ताकि हमारा बेसन और पानी अच्छी तरह से उसका घोल बन जाएगा। इसमें गुठलियाँ नहीं बचनी चाहिए, वो आप चम्मच की मदद से फोड़ सकते हैं और हाथ की मदद से भी इसे फोड़ सकते हैं। आप देख पा रहे हैं हमारा अच्छी तरह से बैटर तैयार हो चुका है। ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं करना है हमें और ज़्यादा पतला भी नहीं करना है, मीडियम ऐसा बैटर हमें बना लेना है। देन इसके बाद हमें डालना है आधा चम्मच हल्दी, स्वादानुसार नमक डालना है। देन इसके बाद ऐड करना है आधा चम्मच रेड चिली पाउडर। अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद हो तो ज़्यादा रेड चिली पाउडर डाल सकते हैं और इस तरह से हमें इसे मिला लेना है।
और इस तरह हमें इसे गाढ़ा पेस्ट बनाकर ले लेना है। आप इसे हाथ से भी मिला सकते हैं और आपके पास बीटर हो, इलेक्ट्रिक बीटर, तो आप उससे भी बीट कर सकते हैं। देन इसके बाद हमें ऐड करना है, ये मैंने एक शिमला मिर्च काट के लिया है बारीक सा। देन इसके बाद ऐड करना है हरी मिर्च काटी हुई, पर ध्यान रखिएगा हमने रेड चिली पाउडर भी डाला है तो अपने स्वादानुसार आप ग्रीन चिली डाल सकते हैं। देन इसके बाद हमें काटा हुआ धनिया लेना है। यहाँ पर आप पुदीना भी डाल सकते हैं अगर आपको पसंद हो, वरना ये ऑप्शनल है, नहीं डालेगा तो भी चल सकता है। देन इसके बाद हमें इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है ताकि हमारा एक पेस्ट तैयार हो जाएगा। आप देख पा रहे हैं हमारा ज़्यादा गाढ़ा और ज़्यादा पतला भी नहीं हुआ है, मीडियम ऐसा पेस्ट हमने बना कर लिया है। हमने जो ठंडा होने के लिए रखा था सूजी का बैटर, उस पर अब भी हमें आधा चम्मच ऑयल डाल लेना है। देन इसके बाद हमें ये ऑयल सब सूजी के बैटर पे लगा देना है और अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेना है। आप देख पा रहे हैं अच्छी तरह से हमारा ये बैटर ठंडा हो चुका है और थोड़ा गाढ़ा भी हो चुका है। देन इसके बाद इसका एक हमें गूँथ के आटा तैयार कर लेना है, जिसे हम लोई बनाते हैं रोटी बनाने के लिए, उसी तरह इसे हमें अच्छी तरह से गूँथ लेना है। अगर आपके हाथ को चिपक रहा हो तो आप ऑयल ले सकते हैं और आप घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आपको घी पसंद हो तो, वरना आप ऑयल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप देख पा रहे हैं हमारा एक आटा तैयार हो चुका है, हमने गूंद लिया है। देन इसके बाद हमें ऐड कर लेना है। ये मैंने आधा कप गेहूं का आटा लिया है, यहाँ पर आप मैदा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हमने आटा डाल लिया है, हमें थोड़ा-थोड़ा करके आटा इसमें डाल लेना है और अच्छी तरह से ये गूंद लेना है। आप एक दफ़ा आटा मत डालिएगा, क्योंकि क्या होता है एक दफ़ा आटा डालेंगे तो आपको लगेगा इसमें पानी चाहिए, पर ऐसा नहीं होता है, अपना ज़्यादा पानी हो सकता है आपका, इसीलिए हमें आटा इसमें थोड़ा-थोड़ा ही डाल लेना है। अब हमने बचा था वो भी आटा भी इसमें डाल लिया है। आप ध्यान रखिएगा आधा कप गेहूं का आटा हमें ले लेना है और इसे अच्छी तरह से एक लोई बना लेनी है। और ध्यान रखिएगा कि इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है, इस सूजी में ही हमें इसे गूंद लेना है। आप देख पा रहे हैं हमारा आटा तैयार हो चुका है। इसमें फिर से हमें आधा चम्मच तेल डाल लेना है, क्योंकि क्या होता है ये हाथ को चिपक जाता है, इसीलिए तेल डाल के फिर से इसे हमें अच्छी तरह से गूंद लेना है ताकि ये आटा पूरी तरह से सॉफ्ट हो जाएगा। आप देख पा रहे हैं हमारा आटा पूरी तरह से सॉफ्ट हो चुका है। हमने हाथ को ऑयल लगाया, देन इसके बाद हमें इसकी गोलियां बना लेनी है। आप अपने हिसाब अनुसार गोलियां बना सकते हैं, ज़्यादा बड़ी और ज़्यादा छोटी भी बना सकते हैं। आप अपने हिसाब अनुसार इन, इस आटे की सभी गोलियां बना के ले लेनी है। आप देख पा रहे हैं हमने अभी दो गोलियां बनाई है।
अब हमारी छः गोलियाँ बना के तैयार हो चुकी है। इस आटे में हमारी छः गोलियाँ हो चुकी है। अब इसके बाद हमें इस आटे की लोई को ऐसे चपटा कर लेना है। हाथ की मदद से ही कर सकते हैं आप। देन इसके बाद हमने थोड़ा घी का आटा लिया है, वो इस प्रकार से हमें फैला देना है और लोई को भी इस प्रकार से लगा लेना है। देन इसके बाद हमें इसे बेल लेना है। ज़्यादा पतला भी नहीं करना है और ज़्यादा मोटा भी नहीं करना है, मीडियम सा हमें बेल लेना है। आप देख पा रहे हैं, अगर आपके बेलने को चिकट रहा है तो आप इसमें ऑयल लगा सकते हैं या आटा भी लगा सकते हैं। देन इसके बाद हमने ये प्याज डाला है। जितना प्याज इसमें बचता है आप उतना प्याज इसमें डालिएगा, ज़्यादा प्याज नहीं डालना है क्योंकि क्या होता है आटे से बाहर आ जाएगा ये प्याज, इसीलिए जितना प्याज इसमें समा जाता है उतना ही आप डालिएगा। और इस प्रकार से बेलने से इसे आटे में लगा दीजिएगा। आप देख पा रहे हैं इस प्रकार से हमें इसे, इस प्याज को इस प्रकार से दबा देना है। अब ये हम इस प्लेट में रख देंगे। हमने ये एक प्लेट में रख दिया है, आप देख पा रहे हैं। वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएंगी। अब हमने जो बैटर बना के लिया था बेसन और शिमला मिर्च का, वो बैटर हमें इस पर लगा लेना है। अच्छी तरह से हमें फैला लेना है। हमने जो पराठा बनाया है सूजी का, वो अच्छी तरह से ढक जाना चाहिए, इस प्रकार से इसे लगा लेना है। यहाँ पर मैंने एक तवा लिया है, आप पैन ले सकते हैं, तवा कुछ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। देन इसके बाद इस पर थोड़ा सा हमें ऑयल ग्रीस कर लेना है और हमने जो पराठा बनाया था वो हाथ से आपको उठाना है और इस पैन में डाल देना है। अगर आपको हाथ से उठाना नहीं आ रहा हो तो आप क्या कीजिएगा, सूजी का जो हमने पराठा बनाया था वो डायरेक्ट पैन में डालिएगा। देन उसके बाद ये बेसन का बैटर उस पर लगा दीजिएगा, तब आपको आसानी हो सकती है। और इस प्रकार से इस पर थोड़ा सा तेल डालने का, आप यहाँ बटर घी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसे अच्छी तरह से दोनों बाजू से हमको ये फ्राई कर लेना है। ये क्रिस्पी होने तक इसे हमें भून लेना है। ये रेसिपी बनाना आसान है, जल्दबाजी में बनने वाली रेसिपी है। आप अपने बच्चों को टिफ़िन में दे सकते हैं या ब्रेकफास्ट में भी इसे खा सकते हैं। आप देख पा रहे हैं हमारा पराठा दोनों साइड से अच्छी तरह से क्रिस्पी होने तक भून चुका है। ये रेसिपी घर पर ट्राई कीजिए, अपने फैमिली को भी खिलाइए। देन मुझे कमेंट में बता दीजिएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। ये रेसिपी आपको अच्छी लगती हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चलिए तो फिर मिलते हैं अगली रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा।